तो हाँ भाई करें शुरू। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम कुछ ऐसी चीज़ों की बात करने वाले हैं जो कि कंपनियां अपने लॉन्च इवेंट के अंदर शोर मचा मचा के बता देती हैं कि हमने ये दिया है वो दिया है, और उसके चक्कर में फ़ोन की काफ़ी ज़्यादा हाइप बन जाती है। बट जब वो फीचर हम यूज़ करते हैं तो हमें लगता है कि कंपनी ने हमें और इसी तरीके से आप लोगों ने मुझे चूना लगाया था लास्ट वीडियो पे, मैंने मांगे थे टू थाउजेंड 2000 कमेंट और उस पर आए अभी तक सिर्फ और सिर्फ साढ़े सात सौ कमेंट।
चूना लगा दिया। पैसा बर्बाद।
तो इस वीडियो पर मुझे 2000 कमेंट चाहिए। बाकी लास्ट वीडियो के अंदर मुझे इन पांच लोगों के कमेंट ज़्यादा अच्छे लगे और इस वीडियो पर भी 10,000 लाइक्स का एम किया है। बाकी चैनल पर पहली बार आया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना मेरे दोस्त। तो सबसे पहली चीज़ जो फोन की हाइप क्रिएट करता है वो है बेस वेरिएंट का प्राइस। लाइक हम लोगों ने देखा है किसी भी smartphone के आने से पहले smartphone कंपनियां उसे टीज करना स्टार्ट कर देती हैं, और सिर्फ smartphone कंपनियां नहीं, आजकल ऑटोमोबाइल कंपनियां भी यही चीज़ कर रही हैं जिससे उन्हें फ्री की पीआर मिलती है। और लाइक हम लोग किस चीज़ से जज करते हैं किसी फ़ोन का प्राइस, उसके प्रोसेसर से, उसके कैमरा सेंसर से। अब मानो हमने तीस हज़ार रुपये किसी फ़ोन का प्राइस सोचा है और वो अचानक से ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का आ जाए बेस वेरिएंट का प्राइस, भले ही वहाँ पर चार जी बी रैम हो, तो हम लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं उस चीज़ के लिए और सोचते हैं कि भाई ये फ़ोन तो बहुत सही है, वैल्यू फॉर मनी है। और अब क्या है कि यहाँ पर कंपनी का असली गेम चालू हो जाता है। हमने देखा है शाओमी भी ऐसे ही काम करता है और बेस वेरिएंट को वो सेल पर लाता ही नहीं है। छः छः सात सात महीने लग जाते हैं जब तक फ़ोन की नई सीरीज ना आ जाए ना, जब तक बेस वेरिएंट नहीं आता पुराने फ़ोन का। और फर्स्ट सेल में जब हम उन्हें बाय करने जाते हैं ना बेस वेरिएंट को, तो हमें लगता है बेस वेरिएंट तो आया नहीं, तो इसका जो नेक्स्ट वेरिएंट है लाइक सिक्स जीबी वाला, उसमें दो हज़ार रुपये तो एक्स्ट्रा जा रहे हैं, उसे बाय कर लो। लेकिन हम उस टाइम पर ये नहीं सोचते कि उस प्राइस रेंज के अंदर हो सके तो कोई दूसरा फोन भी मिल रहा है उससे खतरनाक वाला। तो ये है सबसे पहली चीज जो सबसे ज्यादा हाइप क्रिएट करती है। अब नेक्स्ट चूना लगाने वाली चीज आजकल हर कंपनी करने लगी है और ये स्टार्ट करी थी सैमसंग ने 8K video recording. Like 8K video recording एक ऐसी चीज है जिसकी बहुत ज्यादा हाइप क्रिएट की जाती है लॉन्च इवेंट के टाइम पर। हम लोग समझ चुके हैं हालांकि 8K video recording हम लोगों के लिए इतनी सही चीज नहीं है। अब यहाँ पर मैं बता दूं कि smartphone कंपनियां बहुत दिमाग से खेलती हैं। ये क्या करती हैं, लॉन्च इवेंट के टाइम पर भी ये बता देंगे कि ये जो आप लॉन्च इवेंट देख रहे हो ना, इसके लिए कोई कैमरा यूज नहीं करा है, ये भी फोन से ही हम लाइव कर रहे हैं। बट वो ये नहीं बताते कि उस फोन के साथ किस तरीके का गिम्बल यूज करा जा रहा है, किस तरीके का लेंस यूज करा जा रहा है। अब मैं लेंस की बोल रहा हूँ क्योंकि आपने देखा होगा जो एडवर्टीजमेंट होते हैं फोन्स के, उसमें बताया जाता है ये वीडियो इसी से रिकॉर्ड हो रही है। अब वीडियो तो उसी से रिकॉर्ड हो रही है, लेकिन एक्सटर्नल कैमरा का लेंस भी यूज किया जाता है फोन के साथ, जिससे क्लियरिटी फोन की और एनहेंस हो जाती है। और मैं बता दूं कि लेंस की कीमत भाई फोन से भी ज्यादा ज्यादा होती है। <laughs>
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
अब यहाँ पर मैंने गिम्बल की बोला फोन के साथ यूज करा जाता है, तो मैंने देखा है कि 4K 60 FPS तक अभी OIS काम करता है, लेकिन 8K video के रिकॉर्डिंग के टाइम पर OIS बिल्कुल भी अच्छे से काम नहीं करता। साथ ही 4K में जो कलर्स मिलते हैं ना वो 8K में नहीं मिलते। 8K के कलर्स काफी ज्यादा अजीब आ रहे हैं क्योंकि अभी जो प्रोसेसर है कैपेबल तो है 8K को हैंडल करने के लिए, लेकिन विद टाइम ये ज्यादा अच्छे से ऑप्टिमाइज होगा। जैसे कि 4K को ऑप्टिमाइज किया गया ना अब जाकर, ऐसी 8K को आगे धीरे धीरे ऑप्टिमाइज किया जाएगा। बाकी भाई 8K में वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हो तो आपके पास 8K display भी होनी चाहिए उसे अच्छे से देखने के लिए। और मेरा मानना यह है अगर कोई 8K display बाय कर सकता है सात आठ लाख की, तो वो 8K video record करने के लिए एक प्रोफेशनल कैमरा भी बाय कर सकता है।
सही पकड़े हैं।
और सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम मुझे लगती है 8K video recording की वो है, एक तो फोन हीट होता है, लाइक 4K में ही हीट होना स्टार्ट हो जाता है, तो 8K में तो आप अंदाजा लगा सकते हो।
साथ ही जो स्टोरेज है आपके फोन के अंदर अगर टू फिफ्टी सिक्स जीबी भी है ना, वो भी आपके फोन के अंदर एक घंटे की वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकती एट के में।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
अरे तो एट के मुझे जितना लगता है, मैंने जितना यूज़ करा है, मेरे को एक गिमिक ही लगती है। बाकी आप मुझे बताना अगर आपके फ़ोन के अंदर एट के वीडियो रिकॉर्डिंग ऑप्शन है, फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग ऑप्शन है, तो आपने अभी तक क्या यूज़ करा है। मेरे को पता है मैक्सिमम लोगों ने टेन एट्टी पी करा होगा मेरी तरह। बाकी कैमरे का एक और फीचर आता है, वो है डुअल व्यू कैमरा। ये वीवो ने देना स्टार्ट करा था एंड कंपनी एडवर्टीजमेंट इसे इस तरीके से करती है कि आप इससे व्लॉगिंग कर सकते हो फ्रंट और बैक कैमरे को यूज़ करके। इवन सैमसंग ने भी इसे दिया था। अब मैंने एक चीज़ चेक करी, लाइक फ्लैगशिप फोन हो या मिड रेंज फोन हो, अगर आप इसके अंदर डुअल व्यू यूज़ करते हो तो बैक में भले ही ओ I S है, लेकिन डुअल व्यू को यूज करते हैं एक तो पिक्सलेशन स्टार्ट हो जाती है आनी वीडियो के अंदर, दूसरा स्टेबलाइजेशन इतनी अच्छी नहीं मिलती जितना कि एक कैमरा को यूज करते मिलती है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ऐसे इस वजह से क्योंकि अभी भी प्रोसेसर इतने कैपेबल नहीं है कि जो तीन तीन कैमरा है उन्हें एक साथ हैंडल कर सकें। बाकी व्लॉगिंग कौन ही करेगा भाई आगे पीछे के कैमरे से एक साथ, मैंने तो कोई व्लॉगर देखा नहीं है, आपने देखा है तो मुझे लिंक प्रोवाइड करा देना कमेंट में।
Good question.
अब आपने देखोगे smartphone कंपनी अपने लॉन्च इवेंट के अंदर चिल्ला चिल्ला कर बताती हैं कि हमने अपने smartphone के अंदर अभी तक किसी भी फोन में आने वाली सबसे ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले डाली है। सपोज इन्होंने सत्रह सौ निट्स की पीक ब्राइटनेस वाली डिस्प्ले हमें ऑफर कर दी। अब क्या है कि हम लोग कभी दो फोन को जब कंपेयर करते हैं, एक के अंदर हज़ार निट्स की पीक ब्राइटनेस है, दूसरे के अंदर सत्रह सौ निट्स की पीक ब्राइटनेस है, और जब हम कंपेयर करते हैं तो देखते हैं कि भाई दोनों सेम ही परफॉर्म करते हैं आउटडोर के अंदर, तो हमें लगता है
ओ चूना लगा दिया।
हाँ चूना लग गया, बट ऐसा नहीं है। यहाँ पर क्या है कि कंपनियां तीन तरीके की पीक ब्राइटनेस ऑफर करती हैं। मानो कि इंडोर के अंदर जो हम मैक्सिमम बूस्ट करते हैं ना खुद से, वो मानो 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस है, तो आउटडोर में जाते वो थोड़ा बूस्ट हो जाएगी एंड ऑटोमेटिकली सपोज यहाँ पर 1000 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाएगी। फिर भी यहाँ पर आपको मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस नहीं मिलेगी। मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस ज़्यादातर केसेस में देखा गया है जब आप एच डी आर कॉन्टेंट देखते हो ना, वहाँ पर जो सबसे ज़्यादा ब्राइट पार्ट होता है किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट से, पूरी डिस्प्ले का नहीं, सिर्फ एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, वहाँ पर आपको मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस मिलती है जो कि कंपनी क्लेम करती है। तो इस वजह से जब हम आउटडोर के अंदर दो फोन कंपेयर करते हैं तो ये चीज़ आउटडोर पीक ब्राइटनेस पे डिपेंड करेगी, ना कि जो कंपनी ने बताया उस पर। और कंपनियां ज़्यादातर केसेस में देखा है इन तीनों पीक ब्राइटनेस को डिस्क्लोज नहीं करता, वो सिर्फ अपना पीक बताते हैं, जिसकी वजह से हम लोगों को लगता है यार ये फोन तो सबसे ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले ऑफर कर रहा है, तो नंबर गेम से खिला रहे हैं आप लोगों को।
हमको जिंदा मत छोड़ो सालो।
अब नेक्स्ट गिमिक की बात करी जाए तो ये भी कैमरे से रिलेटेड है। आजकल smartphone कंपनियों को लगता है कि हमारे लिए कोई भी कैमरा डाल दो फोन के अंदर, बस होने तीन या चार चाहिए जब हम खुश हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं है। यहाँ पर आजकल एक फ़ोन आया है रियलमी की तरफ से, मैंने ऑलरेडी इसकी अनबॉक्सिंग की हुई है अपने चैनल पर, इंडियन यूनिट की भी, चाइनीज यूनिट की भी, एंड उसके अंदर आपको माइक्रोस्कोप कैमरा सेंसर दिया है। वहाँ पर कम मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर है, बट जो उसका वर्क है वो काफ़ी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल है। और इसकी इतनी ज़्यादा हाइप क्रिएट हुई है कि अगर बात करी जाए कि भाई यूनिक कैमरा सेंसर वाला फ़ोन कौन सा है मार्केट के अंदर, तो लोग इसी का नाम लेंगे। बट एक्चुअली मैंने देखा है कि मैंने इस कैमरे को एक दिन यूज़ करा, दूसरे दिन यूज़ करना ही बंद कर दिया, क्योंकि मेरे लिए जो सबसे ज़्यादा यूजफुल कैमरा सेंसर है वो मेन अल्ट्रा वाइड या टेलीफोटो कैमरा सेंसर है। माइक्रोस्कोप कैमरा सेंसर ऐसा है जैसे कि बच्चे को नया टॉय दे देते हैं ना, एक दो दिन तो चलाएगा फिर वो उसे साइड रख देगा, तो वही वाला सीन है। तो आप इससे कीड़े मकोड़ों को तो मॉडल बना सकते हैं, लेकिन खुद को मॉडल नहीं बना सकते। और इस फोन का जो मेन कैमरा था वो भी ज़्यादा काम का नहीं था, तो कंपनी ने सारा फोकस डाल दिया माइक्रोस्कोप कैमरा सेंसर पे, जो कि हमारे लिए इतना यूजफुल भी नहीं है। ठीक है, थोड़ा बहुत मन बहलाने के लिए ठीक है, बट हम लोगों के लिए जो मेन कैमरा सेंसर है, जो ultra wide angle camera sensor है, टेलीफोटो कैमरा सेंसर है, मेरे हिसाब से ये कैमरा सेंसर इंपॉर्टेंट होने चाहिए, ना कि माइक्रोस्कोप कैमरा सेंसर। और इस चीज की हाइपर मत जाया करो, इस चीज के चक्कर में हम लोग फंस जाते हैं। और इसी तरीके से ना अभी क्या है कि क्वाड कैमरा सेटअप चाहिए हर किसी को। अगर कोई कंपनी दो कैमराज ऑफर कर रही है यूजफुल, तो लोग उसे क्रिटिसाइज करते हैं, कुछ कहते हैं कि भाई इसके अंदर मैक्रो कैमरा नहीं है, इसके अंदर डेप्थ कैमरा नहीं है। मैं बताऊं डेप्थ कैमरे का कोई काम भी नहीं है, कंपनी चाहे तो उसे सॉफ्टवेयर से ही सही रख सकती है। और ये चीज़ मैंने देखी भी है, लाइक आईफोन कहाँ देता है आपको डेप्थ कैमरा सेंसर, या वहीं पर सैमसंग जिसका पोर्ट्रेट मोड के अंदर एज डिटेक्शन बहुत ही ज़्यादा कमाल का है, ये कहाँ देता है आपको डेप्थ कैमरा सेंसर। और इसी तरीके से अल्ट्रा वाइड को यूज करके मैक्रो कैमरा सेंसर की तरह भी यूज किया जा सकता है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कंपनियां चार नंबर के नाम से ना हमारे दिमाग से खेल जाती हैं। और जिस तरीके से क्वाड कैमरा सेटअप चाहिए ना लोगों को, इसी तरीके से चाहिए हाई मेगापिक्सल वाला कैमरा सेटअप। और इसमें मैं कंपनी की गलती नहीं बोलूंगा, लाइक कंपनियों ने धीरे धीरे लो मेगापिक्सल पर शिफ्ट होना स्टार्ट कर दिया था, बट फिर भी लोगों को लगा भाई दूसरा फोन तो 108 मेगापिक्सल ऑफर कर रहा है, तो यहाँ पर मैं 64 मेगापिक्सल वाला फोन क्यों लूँ। और अगर ऐसा होता ना कि हाई मेगापिक्सल वाला कैमरा ज़्यादा अच्छा होता तो हम यूट्यूबर्स अपनी जॉब छोड़ चुके होते और सीधा बोलते हैं कि भाई इसके अंदर 108 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, तुम इसे ले लो क्योंकि इसकी इमेजेस ज़्यादा अच्छी होंगी। बट ऐसा नहीं होता। यहाँ पर स्क्रीन पर मैं आपको दो फोटोज दिखा रहा हूँ, एक लो मेगापिक्सल से कैप्चर करिए, एक हाई मेगापिक्सल से कैप्चर करिए। आप जब तक मुझे ये बताइए कि आपको कौन सी फोटो अच्छी लगी एंड ये लगा कि ये ज़्यादा मेगापिक्सल से कैप्चर करिए, जब तक मैं आपको बता देता हूँ कि इमेज किस चीज़ पर मैटर करती है। मेगापिक्सल इंपॉर्टेंट उतने नहीं है जितना कि सेंसर साइज इंपॉर्टेंट है। अभी आप जिस कैमरे से मुझे देख रहे हो इसका जो मेगापिक्सल है वो ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव मेगापिक्सल का कैमरा है, बट इसका जो सेंसर साइज है वो इतना बड़ा है कि फोन के पांच कैमरा सेंसर्स आ जाएंगे इसके अंदर। अब इसकी वजह से क्या होगा कि जो लो लाइटिंग परफॉर्मेंस होगी फोन की वो ज़्यादा अच्छी होगी। साथ ही यहाँ पर जो फोकस एपर्चर है वो अच्छा होना चाहिए फोन का। सपोज अगर आप दो फोन को कंपेयर कर रहे हो तो उनके फोकस एपर्चर को देखा करो, लाइक एक ऑफर कर रहा है आपको एफ टू पॉइंट फोर, एक कर रहा है एफ वन पॉइंट एट, तो आप वन पॉइंट एट वाले की तरफ जाओ। इसकी वजह से आपको इंडोर क्वालिटी अच्छी देखने के लिए मिलेगी। और जो सेंसर साइज है ना उस पर भाई डेप्थ ऑफ फील्ड भी डिपेंड करता है, जो आपको नेचुरल बैकग्राउंड बुके मिलता है ना वो चीज़। तो यहाँ पर हार्डवेयर में ये देखा करो मेगापिक्सल को छोड़ के, बाकी जो काम आता है फिर सॉफ्टवेयर का आता है। इसमें I S P होती है, साथ ही कंपनी किस तरीके के आपको कलर्स प्रोवाइड करा रही है और उनका लाइट कंट्रोल कैसा है वो देखा करो। अब मैंने देखा है कि काफ़ी फोन ऐसे हैं जो कि आपको 64 मेगापिक्सल के साथ मिलते हैं, बट उनकी जो आउटडोर क्वालिटी है फोटो की वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। यहाँ पर मैं रियलमी का ही फोन ले लेता हूँ, Realme nine Pro plus, indoor के अंदर बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, लेकिन आउटडोर में जाते भाई वो फोन मैं रिकमेंड कर नहीं सकता अगर किसी को आउटडोर में फोटो कैप्चर करनी है। तो यहाँ पर भाई हाई मेगापिक्सल पर न जाकर इन सारी चीज़ों से जज किया करो फोन को। और अब यहाँ पर मैं फोटोज की बता दूं तो आप ए वाली फोटो जो देख रहे हो ये एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा से ली है, और बी वाली जो देख रहे हो ये लिए मैंने पचास मेगापिक्सल का ultra wide angle camera sensor से। और यहाँ पर मेरे को डिटेल में इतना फर्क नहीं लगा, बाकी जो डायनेमिक रेंज है, जो कलर्स हैं वो एट मेगापिक्सल की इमेज के ज़्यादा अच्छे हैं। तो यहाँ पर हमें ऑल ओवर एक बैलेंस इमेज चाहिए, ना कि हमें हाई मेगापिक्सल वाली इमेज चाहिए। और अभी ट्वेंटी 2022 के अंदर जो भाई एक सबसे ज़्यादा चीज़ चल रही है वो है स्टीरियो स्पीकर्स। मिड रेंज के अंदर जब से स्टीरियो स्पीकर्स कंपनी ने इंट्रोड्यूस करे हैं, आई थिंक रेडमी ने करे थे सबसे पहले, उसके बाद तो भाई सबको स्टीरियो स्पीकर्स ही चाहिए। अगर कोई कंपनी आपको मोनो स्पीकर ऑफर कर रही है और दूसरी स्टीरियो स्पीकर कर रही है तो लोगों को लगता है स्टीरियो स्पीकर्स बेटर होंगे, ज़्यादा लाउड होंगे। तो ऐसा नहीं है। यहाँ पर मैंने सेम प्राइस सेगमेंट के दो phone side by side compare किए थे और मैंने आपको बताया था कि मोनो स्पीकर्स की जो साउंड थी वो ज़्यादा लाउड थी, ज़्यादा क्लीन थी। तो यहाँ पर ऐसा ही नहीं है कि स्टीरियो स्पीकर्स लाउड होते हैं, क्लीन होते हैं और बेटर होते हैं। भाई मोनो स्पीकर्स भी अपनी जगह अच्छे हैं। बेसिकली स्टीरियो स्पीकर्स का काम क्या है कि आपको टॉप से और बॉटम से दोनों तरफ से साउंड आती है। जब भी आप फोन में इस तरीके से कंटेंट देखते हैं ना तो आपको एक इमर्सिव एक्सपीरियंस मिलता है। बट अगर आपको लाउड साउंड चाहिए या क्लीन साउंड चाहिए तो मैं ये नहीं कहूंगा कि आप स्टीरियो स्पीकर्स की तरफ जाओ। आप ये देखो कि दोनों में से कौन आपको लाउडनेस ज़्यादा अच्छी प्रोवाइड करा रहा है। और मैक्सिमम केसेस में मिड रेंज के अंदर देखा है मैंने मोनो स्पीकर ज़्यादा loud and clean sound provide कराते हैं as compare to stereo speaker. अब आज का लास्ट पॉइंट और सबसे ज़्यादा चर्चित पॉइंट है वो है फास्ट चार्जिंग। लाइक हमने देखा है smartphone कंपनियां लास्ट ईयर तक दे रही थी 67 65 वोट की फास्ट चार्जिंग, बट अचानक से 2022 के अंदर 120 150 वोट की फास्ट चार्जिंग मिलने लगी है। और हमने दोनों को साइड बाय साइड कंपेयर करके देखा, जहां पर भाई 67 वोट का फास्ट चार्जर लास्ट फोन को 35 मिनट में चार्ज कर देता था, वहीं पर 120 वोट का फास्ट चार्जर करता है 30 मिनट में चार्ज। तो यहाँ पर 5 मिनट के डिफरेंस मिल रहा है और हमने साइड बाय साइड कंपेयर करके देखा था। ऐसा भी नहीं है कि एक फोन एक दिन पहले करा दूसरा दूसरे दिन करा, तो यहाँ पर चीटिंग नहीं करी हम लोगों ने।
कंट्रोल।
तो यहाँ पर मैं 5-10 मिनट के डिफरेंस के चक्कर में कंपनी को 2-3 हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देना पसंद नहीं करूंगा। जैसे कि हमने देखा भाई एक कंपनी ने एक फ़ोन निकाला था 80 वोट के साथ, एक 150 वोट के साथ। रियलमी किसी ने बोला?
गजब टोपीबाज आदमी।
तो मैंने जितना देखा, जितना एनालाइज करा, 67 वोट की फास्ट चार्जिंग हम लोगों के लिए काफ़ी सही है। और अगर आप सोच रहे हैं कि फास्ट चार्जिंग से फ़ोन हीट होता है, तो मैंने देखो 150 वोट तक की फास्ट चार्जिंग से कंपेयर करके देखा है फ़ोन को, और यहाँ पर दोनों ही इक्वली वार्म होते हैं, कोई भी हीटिंग इशू नहीं है, तो आपकी बैटरी पर तो इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन हम एक्स्ट्रा पे क्यों करें 5-10 मिनट के लिए। तो बस यही था आज की इस वीडियो के अंदर। अब आप मुझे बताना है क्या ये एक्चुअल में गिमिक थे या आपके लिए इनमें से कोई फीचर यूजफुल था। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक किए बगैर मत जाना। बाकी चैनल फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हो भाई, यहाँ पर नीचे की तरफ लाल बटन होगा उसमें मुक्का मार दो और फोन मत तोड़ देना। बाकी आप भी मुझे बताना अगर आपको कोई और गिमिक लगती है फोनों के अंदर। सो दैट्स इट गाइस, मिलते हैं जल्दी कूल और एक्साइटिंग वीडियो में। तो जब तक के लिए जो मन में आएगा वो करें, to watch your heart feel, stay tuned with the HFV Unbox guys, bye.